मैं अभी सिर्फ आई हूँ स्कूल से बच्चे को देखे मैंने कुछ भी नहीं किया है जैसे मैं गई थी स्कूल में वैसा ही है पीछी का भी बैक्डाउंड में कुछ नहीं किया है और खुद का भी जैसे गई थी वैसा ही है आप सब कैसे हो मैं आज यह वीडियो लाई हूँ मेरे किसी एक सब्सक्राइब ने बहुत दिन पहले रिक्विस्ट कर रहा था लेकिन मैंने वह फुल्पिल नहीं किया था मैं करूंगी करूंगी करते करते क्या होता है ना जब मैं ऑइलिंग करती हूँ मैं भूल जाती हूँ उसको शूट करना तो आज मैंने सोचा कि मैं अभी अभी आई हूँ स्कूल से लेकिन मैंने सोचा मुझे मुझे ऑइलिंग करना था मेरे हैर्स पे तो मैंने सोचा क्यू अगर आपका ओइलिंग करने का प्रोसेस ठीक हो तो सो जाधा बाते ना करते हैं, लेट्स के जुम्म टू दा वीडियो मैं आज कोई अपना सिकेर्ट हैर ओल भी नहीं दिखा रही हूँ सिर्फ मैं दिखा रही हूँ नॉर्मल हैर ओल जिससे कि क्योंके सर्दिया है और सर्दियों में आपके हैर में भी एक ड्राइनस आ जाती है सो नॉर्मल हैर वेल आपको कैसे लगाना है सो लगाने के पहले एक प्रोसेडर है, कभी भी आप हैर वेल लगाओ ना उसको थोड़ा सा थोड़ा सा वर्म करना जरूरी है बट आप इसको डिरिकली गैस में वर्म मत कीजिए आपको मतलब डबल बॉइलर प्रोसेस अप यूज कर सकते हो नहीं तो आप अगर ओवन है तो आप ओवन में यूज कर सकते हो तो मैं पहले दिखा हूँ कि डबल बॉइलर प्रोसेस कैसे करते है और लिंक के लिए तो चलिए हम लोग चलते आज किचन में पहले जो मेरा मुझे जो चाहिए था वो दिखिये मैंने एक बरतन में थोड़ा सा पानी ले लिया है और मैंने यहां पर लिया है पैराशुट हैर वाइल नाडियल तिल और एक कट्रा लिया है इसको यहां पर बिखा दूँगी यह थोड़ा सा पानी वर्म होगा और मैंने कट्रोडि में थोड़ा सा नाडियल ति ले लिया है इसको थोड़ा सा मैल्ट होने के लिए और इसके साथ मैं यूज करूँगी ब्लॉसम कोचर का कैस्टर ओल आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हो, मेरे पास ये था, तो मैं ये यूज़ करूँगी, इसको मैं वन टेबल स्पून के करीब मैं डाल दूँगी, और इसको मैं मैल्ट होने के लिए अभी छोड़ दूँगी, जब ये मैल्ट हो जाएगा, उसका मतलब ये थोड़ा सा वर्म भी हो जाएगा इसके साथ, और इसके साथ मैं यूज़ करूँगी, दिखिए मेरे पास है विटामिन E का कैप्सूल, जो एक कैप्सूल मैं इसके डाल दूँगी, ये दिखिए मैं यहाँ पर ये एक कैप्सूल डाल रही हूँ, और मैं अभी इसको अच्छी तरह से मिक्स्ट कर लूँगी, लाइट वर्म हुआ है, चलिए, अभी दिखाते हैं इसका प्रोसेडूर, पहले बालों को ठीक से कॉम कर लूँगी, कि कोई भी टैंगल्स ना रहे है, देखिए मैंने दो साइट पार्टिशन कर लिया है, अभी मुझे क्या करना है, मुझे कॉटन जाईए, तो कॉटन को मैं इसमें डीप करूंगी, डीप करते हुए मुझे कॉटन को ऐसे प्रेस करते करते, पूरे अपने स्कल्प में लगा लेना है, इससे क्या होता है, अपके स्कल्प में अगर कोई भी धूल मिट्टी वगेरा भी है, या तो फिर कोई इन्फैक्शन है, आपको डांडर्फ है, वो सब भी ये रिमूफ कर देगा, अभी पार्टिशन आप चेंज कर लीजिए, सेम यही प्रोसेज में आपको पूरे बालों में कर लेना है, आप सिर्फ सेक्शन चेंज करोगे, और कर लेना है आपको, देखे, मैंने पूरे स्कल्प में अपने लगा लिया है, अभी क्या करना है, अच्छी तरह से अपने नाखुनों से नहीं, अपने फिंगर टिप्स यो है ना, इससे आपको अच्छी तरह से पास से दस में तक ऐसे-ऐसे मसाज करना है इसको, सर्कुलर मोशन में, पहले क्लॉंग बाइस करोगे आप, लाइक दिस, फिर एंटी-क्लॉंग बाइस, पहले ये चीज ऐसे-ऐसे होगा, फिर ऐसे-ऐसे होगा, पूरे सर पे ऐसे राउन-राउन करके आपको मसाज करना है, लेकिन आपको अपने नाखुन यूज नहीं करना है, इसमें, इससे क्या होता है, ऐसा भी नहीं लगएगा, कि आप मतलब बोतल भरके अपने सर पे डाल दिया है, और अपने सर की अच्छी तरह से मालिश भी हो जाएगी, और एक चीज अपके हेयर में, आप अगर ये प्रोसेडूर हफते में दो बार भी आप यूज करते हो ना, और इसको ओवरनाइट छोड़ दो, कल जाके मैं शाइंपउ कर लोंगी, तब आप देखना आपका हेयर ग्रोथ और आपका हेयर का इस्ट्रैक्चर कैसा होता है, और एसे करने के बाद, दस मिनिट ऐसा करने के बाद, आपको हेयर लंथ में भी ऐसे करके लगा लेना है, अब में वी लगाना है, देखिए मैंने अच्छी तरह से जंपी कर लिए है उसके बाद आप क्या करोगे फिर से एक वाइट टूथ वाला कॉम लेके उसको फिर से एक बार कॉम कर लीजिए कॉम करने के बाद आप इसको ऐसे करके रख दीजिए अगर आपका मन करें तो एक पुराना कोई भी अगर टी शर्ट हो तो उसको आप बांद के रखें आधा गंटा हाफ आवर तो क्या होगा ना आपने जो मतलब मसाज किया है उसका जो हीट है वो पूरे अपने सकातर लगेगा और अपने हैर को हैल्दी लेंध भी देगा और अच्छा भी होगा तो यह हो गया मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप जरूर बताईएगा अगर आप लोगों को यह हैल्फुल लगे आप पहले कर लीजिए अग मेरा वीडियो उसके ऊपर आप लोगों का मेरा जो स्पेशियल हैर ओयल वाला वीडियो है वो भी मेल आओंगी जिसके साथ आप जिन लोगों का हैर फॉल जाधा हो रहा है है रुद्रू गया है जान्डर का प्रॉब्लम है वो भी एफेक्टिव होगा तो आज के लिए बस इतना ही, बबाइ, लुट वे बीवटिफल, लुट लुट रुटिफू